नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं जो आपके सामने एक टाइटल जो नजर आ रहा है, privatisation of privatisation of electricity. भाई ये क्या हो गया है? और यहाँ पर आप देखेंगे कि 27 लाख कर्मचारी जो हैं, एक बिल जो है Electricity Amendment Bill 2022 पेश किया गया था पार्लियामेंट के अंदर। अभी फिलहाल उसको standing committee के पास भेज दिया गया है कि भाई ये देखने के लिए उसमें क्या-क्या कमियां हैं, कैसे उनको इम्प्रूव किया जाए। तो अभी फिलहाल जब ये पेश किया गया संसद के अंदर तो इसका विरोध होना स्टार्ट हो गया था। और जो कर्मचारी हैं, जो Electricity यानी कि जो बिजली कर्मचारी हैं, उन्होंने क्या किया, इस बिल का विरोध करना स्टार्ट कर दिया। यहाँ पर आप देखेंगे 27 लाख कर्मचारियों ने इस बिल का विरोध किया। अब सवाल उठता है कि क्या सर ये प्राइवेटाइजेशन हो जाएगा Electricity का? अब यहाँ पर जो हमारे घर में जो बिजली आती है, क्या अब कोई प्राइवेट जो कंपनी है वो बिजली लेकर आएगी क्या? और उसके क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, इनका विरोध हो रहा है, अब जो कर्मचारी हैं वो विरोध क्यों कर रहे हैं, इन तमाम बातों को इस वीडियो में हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी देखिए, अभी आपके सामने जो एक बिल आ रहा है, विद्युत संशोधन विधेयक 2022 यानी कि Electricity Amendment Bill 2022, इसको पार्लियामेंट में पेश किया गया, लेकिन इसका हुआ बहुत ज्यादा विरोध। विरोध होने के कारण इसको भेज दिया गया standing committee के पास। भाई यहाँ पर standing committee के पास भेजा इसलिए गया ताकि इसके ऊपर और ज्यादा विचार-विमर्श हो सके, यहाँ पर जान सके कि इसके अंदर क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या इसको कमियों को दूर करने के लिए किया जा सकता है। तो यहाँ पर तेलंगाना, तमिलनाडु, राजस्थान और भी अलग-अलग राज्य हैं जहां पर जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं उन्होंने इस विधेयक का विरोध करना स्टार्ट कर दिया। लगभग 27 लाख लोग या कहें कि 27 लाख कर्मचारी जो हैं इस बिल का विरोध करने के लिए पहुंच गए। अब यहाँ पर कहा जा रहा है कि ये जो बिल है वो किसान विरोधी भी है और उसको भी हम जानेंगे। और यहाँ पर पंजाब ने, जो आम आदमी पार्टी है पंजाब, उन्होंने इस बिल का विरोध किया और कहा है कि ये जो बिल है, जो भारत का जो फेडरल स्ट्रक्चर है, जो भारत का जो कॉन्स्टिट्यूशन का जो फेडरल स्ट्रक्चर है, उसके विरोध में ये काम किया गया है, यानी जो संघीय ढांचा है उसके विरोध का या कहेंगे संघीय ढांचा का उल्लंघन करता है ये बिल। अभी हम इसको जानेंगे फेडरल स्ट्रक्चर के बारे में कि फेडरल स्ट्रक्चर कैसे वॉयलेट कर रहा है और यहाँ पर जो ये कर्मचारी है ये विरोध कर रहे हैं तो इनके ऊपर क्या इंपैक्ट होने वाला है। खैर, जो बिल में जो बातें बोली गई हैं उनके बारे में हम जान लेते हैं। देखिए, जो बिल है यानी Electricity Amendment Bill 2022, ये क्या कह रहा है, इसका जो उद्देश्य है मल्टीपल प्लेयर को ये एक तरीके से ओपन एक्सेस देने वाला है डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। अभी आपको एक चीज समझनी है, देखिए एक होता है बिजली बनाने का काम, ये बनाने का काम है अब यहाँ पर ये जो बिजली बनाई गई है इसको डिस्ट्रीब्यूट जो है वो गवर्नमेंट जो कंपनीज हैं उनके द्वारा किया जाता है, उनको कहते हैं डिस्कॉम्स, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो बनाने का काम है ये तो प्राइवेट प्लेयर कर रहे हैं, लेकिन जो डिस्ट्रीब्यूट करने का काम है ये जो है ये गवर्नमेंट प्लेयर के द्वारा किया जा रहा है। अब कहा जा रहा है कि जो डिस्ट्रीब्यूट करने का जो काम है ये भी ये भी किसके द्वारा किया जाए, ये भी प्राइवेट प्लेयर के लिए किया जाए, मतलब कि जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं उनके द्वारा ये काम करवा दिया जाए। अब इससे क्या होगा, जैसे कि आपने जो एक सिम है आपके पास, फॉर एग्जाम्पल आपके पास जियो की सिम है, तो आप उसको अपना दूसरे प्लेयर के अंदर यानी कि दूसरी सर्विस के अंदर जाना चाहते हैं, तो आपने वोडाफोन या फिर जो आइडिया है दोनों ही एक हो गई हैं, तो आप उस कंपनी के अंदर जाना चाहते हैं तो आप अपना सर्विस प्रोवाइडर बदल सकते हैं। तो ये अब ऐसा होगा कि अगर ये बिल पास हो जाता है तो आप अपना चाहें, अन्य आपके घर में एक प्राइवेट प्लेयर भी आ जाएगा, प्राइवेट कंपनी आ जाएगी, तो वो कहेगी आप हमारी बिजली ले लीजिए, हमारे द्वारा बिजली जो है वो ले लीजिए, तो आप अपनी भी जो सर्विस है वो वहाँ पर चेंज कर सकते हैं। साथ ही साथ इस बिल में बोला गया है कि जो गवर्नमेंट के द्वारा जो आपने देखा होगा जो ये खंभे जो है वो लगाए जाते हैं, यानी जो यहाँ से Electricity जो है यहाँ तार जो है वो पास की जाती है, तो इस बिल में बोला गया है जो प्राइवेट प्लेयर है जो गवर्नमेंट के द्वारा ये जो चीज़ें स्टेबलाइज की गई हैं इनका यूज़ करके वो सर्विस प्रोवाइड कर सकती हैं जो कस्टमर है उनको। तो यहाँ पर इस बिल में ये बातें भी बोली गई हैं, क्लियर। अब यहाँ पर जो इम्प्लीकेशंस हैं इस बिल में क्या क्या चीज़ें होने वाली हैं, तो एक देखिए जो प्रतिस्पर्धा यानी कि जो आसानी कर दी जाएंगी, जो ओपन प्ले ओपन एक्सेस दे दिया जाएगा, जो प्राइवेट प्लेयर हैं इसमें कोई भी डिस्क्रिमिनेटरी नहीं किया जाएगा। इससे क्या होगा, जो कंपटीशन है वो इंक्रीज होगा, जो एफिशिएंसी है वो इंक्रीज होगी। अब कंपटीशन इंक्रीज होगा ऑब्वियसली इससे जो कस्टमर है उससे फायदा होगा। अब देखिए जहां पर कंपटीशन इंक्रीज होता है, आप कहीं पर भी सब्जी मार्केट में जाते हैं तो वहां पर सब्जी की रेडियां जो लगी होती हैं तो देखिए कितना ज़्यादा कंपटीशन होता है, तो आपको उसमें बहुत ज़्यादा फायदा मिलता है। तो ये गवर्नमेंट का कहना है कि इससे कंपटीशन इंक्रीज होगा, कंपटीशन इंक्रीज होगा तो एफिशिएंसी इंक्रीज होगी, डिस्ट्रीब्यूशन जो है यहाँ पर बहुत अच्छे से किया जाएगा, कंज्यूमर को इससे ज़्यादा फायदा होने वाला है, उनको यहाँ पर कम दाम पे बिजली मिलने की आशंका है। तो ये गवर्नमेंट का कहना है। अभी फिलहाल गवर्नमेंट की बातें भी हम जान लेते हैं, फिर हम जानेंगे कि जो इसका विरोध कर रहे हैं वो विरोध कर क्यों रहे हैं और जो बहुत जेन्युइन जो है वो पॉइंट भी रखे गए हैं। इसके अलावा बोला गया है, देखिए जैसे मैंने कहा कि यहाँ पर जिसमें जो दंड की दर का दंड दंड की दर को मतलब कि जो बिल के आपके सामने ड्यू डेट दी जाती है कि आप इस बिल तक जो है इस डेट तक जो है आप बिल भर दीजिए, तो यहाँ पर इसके द्वारा इस बिल में कहा गया है कि इसमें कारावास, जुर्माने, अर्थदंड को परिवर्तित करना है और जो भी जो रेगुलेशन है, रेगुलेशन जो उस जो रेगुलेशंस हैं उसको स्ट्रेंथन यानी और ज़्यादा मजबूत करना है, इसके द्वारा वो काम कर दिया जाएगा। यहाँ पर जो जो गवर्नमेंट के द्वारा की जैसे कि जो गवर्नमेंट प्लेयर्स हैं उनके साथ साथ जब प्राइवेट प्लेयर्स भी इसके अंदर आ सकेंगे, ये बातें जो है वो इस बिल में बोली गई हैं।
अब इस बिल का विरोध क्यों हो रहा है इसको जान लेते हैं। संघीय संरचना, जैसे मैंने कहा फेडरल स्ट्रक्चर का उल्लंघन किया जाएगा, ये बात बोली गई है जो पंजाब के जो चीफ मिनिस्टर भगवंत मान के द्वारा ये बात बोली गई। ऐसा क्यों बोला गया? देखिए हमारे संविधान के अंदर सातवीं अनुसूची यानी सेवन शेड्यूल के अंदर एक कॉन्करेंट लिस्ट आती है। उस कॉन्करेंट लिस्ट के आइटम नंबर 38 में ये बात बोली गई है कि जो बिजली है, जो Electricity है, वो एक कॉन्करेंट इशू है, मतलब कि इसके ऊपर जो है सेंटर भी अपना कानून बना सकती है और स्टेट भी कानून बना सकती है, तो यानी कि दोनों को कानून बनाने का अधिकार है। लेकिन एट द सेम टाइम यहाँ पर यह बात भी बोली गई अगर सेंटर ने अपना बिल बना दिया है तो उस पर स्टेट की कोई मतलब पावर नहीं रह जाती है, तो इस चीज को भी ध्यान रखना है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप संघीय ढांचे का ही उल्लंघन कर दो, तो यहाँ पर आपको स्टेट की भी राय जाननी चाहिए जो आप एक बिल लेकर आ रहे हो, क्योंकि ऑब्वियसली समवर्ती सूची के अंदर आता है, दोनों का विषय है स्टेट और सेंटर का, तो यहाँ पर आपको स्टेट से भी बात करनी चाहिए। तो आपने वो बात की नहीं, तो एक तरीके से संघीय ढांचे का यानी जो मूल ढांचे का आता है अंदर आता है उसका उल्लंघन आपने किया है। साथ ही साथ बोला है इससे विद्युत सब्सिडी, जो Electricity सब्सिडी दी जाती है उस पर असर पड़ने वाला है। देखिए किसानों को बहुत ज़्यादा मात्रा के अंदर जो है Electricity फ्री दी जाती है या फिर कहीं Electricity सब्सिडी दी जाती है वहां पर, और गरीबी रेखा से जो पॉवर्टी लाइन के जो नीचे हैं उनको मुफ्त में बिजली जो दी जा रही है उससे यहाँ पर खतरा होगा या फिर कहेंगे वो खत्म हो जाएंगे। ऑब्वियसली देखिए जो प्राइवेट प्लेयर होते हैं उनका काम होता है प्रॉफिट मेकिंग का, वो वहां पर सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट कमाने के लिए आ रहे हैं, प्रॉफिट कमाने के लिए आ रहे हैं, तो वो सब्सिडी क्यों देंगे किसानों को, वो क्यों देंगे पॉवर्टी लाइन के जो नीचे लो, लोग हैं उनको क्यों वो सब्सिडी देंगे, क्यों उनको वो फ्री में जो है वो Electricity प्रोवाइड करेंगे। प्राइवेट जहां पर भी आ जाए वो हमेशा प्रॉफिट मेकिंग में ही आ जाती है, वो हमेशा सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट मेकिंग में ही आती है। अब ये प्रॉफिट कमाएंगे, प्रॉफिट कमाएंगे तो भैया इनको कौन ध्यान रखेगा, तो यहाँ पर बोला जा रहा है ये किसान विरोधी है। खैर गवर्नमेंट ने भी इसके बदले में एक आर्ग्यूमेंट दिया, खैर उसको भी हम जानेंगे। इसके अलावा यहाँ पर देखिए डिफरेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन, केवल सरकारी डिस्कॉम, देखिए जो डिस्कॉम का मतलब होता है जो कंपनी जो मतलब डिस्ट्रीब्यूशन का काम करती है उनको डिस्कॉम बोला जाता है। यहाँ क्या बोला गया है, जो गवर्नमेंट डिस्कॉम है यानी डिस्ट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं उनके ऊपर ये ऑब्लिगेशन है कि वो लोगों को Electricity प्रोवाइड करें। इसका मतलब ये हुआ कि देखिए एक शहर, मैं आपके सामने यहाँ बनाने की कोशिश करता हूँ, ये शहर है, ये जो एरिया है वो इंडस्ट्रियल एरिया है, यहाँ पर बिजली की बहुत ज़्यादा खपत हो रही है। अब अब यहाँ पर जो प्राइवेट कंपनी आएंगी वो सीधा इनको ही यहाँ पर Electricity प्रोवाइड करेंगे, इनको Electricity प्रोवाइड करेंगी और इधर जो है जो लोग रह रहे हैं इनको Electricity वो नहीं देंगी। और सीधे सीधे यहाँ पर ऑब्लिगेशन आ जाते हैं गवर्नमेंट के ऊपर, जो गवर्नमेंट डिस्कॉम्स हैं उनके ऊपर ये ऑब्लिगेशन है कि आप जो है वो लोगों को बिजली प्रोवाइड करेंगे। अब यहाँ पर जो प्रॉफिट मेकिंग का जो मेन जो आपको कहूँ सेक्टर है वो इंडस्ट्रियल एरिया है, यहाँ पर इतना प्रॉफिट मेकिंग का काम नहीं होता। एक साथ साथ में नब्बे हजार करोड़ का नब्बे हजार करोड़ का Electricity को घाटा हुआ है, जिसके चलते गवर्नमेंट जो है ये स्कीम लाना चाहती है या फिर कहेंगे ये बिल लाना चाहती है। अब यहाँ पर बोला गया है कि देखिए जो ये सेक्टर है, जो आपके सामने जो सेक्टर इंडस्ट्रियल सेक्टर, इससे प्राइवेट सेक्टर जो है हड़प जाएगा, जिससे प्रॉफिट मेकिंग हमें हो नहीं पाएगा। और हमें जो है दायित्व ये दे रखा है कि हमारे ऊपर ऑब्लिगेशन लगा रखा है कि आप जो है वो जनता को Electricity प्रोवाइड करिए। तो जनता को तो ये प्रोवाइड करेंगे करेंगे नहीं जो इलेक्ट्रिक जो प्राइवेट प्लेयर है, क्योंकि ये तो प्रॉफिट मेकिंग की तरफ जाएंगे और इनको जहां पर ज़्यादा Electricity प्रोवाइड करनी होगी तो ये वहां जाएंगे, तो इंडस्ट्रियल एरिया में चली जाएंगे। तो इससे बोला गया है कि जो हमें प्रॉफिट मेकिंग होने वाला जो एरिया है, आप वो क्षेत्र जो है वो आप छीन लेंगे, जिससे हमें और ज़्यादा लॉस हो जाएगा। ये बात बोली गई है जो विरोध कर रही हैं उसके उनके द्वारा। साथ ही साथ विधेयक का विद्युत कर्मचारियों या उपभोक्ताओं पर क्या प्रभाव पड़ेगा? ऑब्वियसली देखिए, जो 27 लाख कर्मचारी इसका जो विरोध कर रहे हैं, उनका कहना है कि हमारी जो है Job खतरे में आ जाएगी। Job खतरे में आने का क्या मतलब हुआ कि आप प्राइवेट प्लेयर प्राइवेट प्लेयर्स को लेकर आएंगे, प्राइवेट प्लेयर्स को लेकर आएंगे तो वो अपने जो है वहाँ पर क्षेत्र जो है या फिर कहें कि जो एरिया है वो अपने अंदर हड़पने की कोशिश करेंगे। जहां पर जो गवर्नमेंट है उनके ऊपर लॉस मेकिंग होगा, लॉस मेकिंग होगा तो वहां पर जो नौकरियां हैं वो उनके अंदर छंटनियां आ जाएंगी। तो ये एक कर्मचारियों के द्वारा बात, बात बोली गई है। इसके अलावा जो मोनोपोली आ जाएगी प्राइवेट प्लेयर की, अब इससे सरकारी वितरण कंपनियों को बहुत बड़ा नुकसान होगा और अंततः देश के अंदर जो विद्युत क्षेत्र में कुछ जो निजी पार्टियां हैं उनका एकाधिकार स्थापित हो जाएगा, मोनोपोली आ जाएगी। मोनोपोली आने से ऑब्वियसली जो कर्मचारी है उनके अंदर कमियां की जाएंगी डेफिनेटली। और यहाँ पर ऑपरेशनल इशू बोला गया। देखिए ऑपरेशनल इशू क्या है, देखिए जो आप बात कर रहे हैं आपूर्ति की, आपूर्ति के लागत का लगभग 80% विद्युत खरीद में खर्च हो जाता है। यानी कि आपने जितना कमाया उसका 80% तो आपने खरीद में ले लिया, मतलब इतनी बिजली तो आपने खरीद ली। अब एक क्षेत्र में काम कर रहे सभी वितरण लाइसेंसधारियों के लिए एक समान रहेगा, ऐसा तो नहीं है कि भी आपने विद्युत कहीं से यानी Electricity कहीं से खरीदी है तो Electricity कहीं और से आपको सस्ती मिल जाएगी, रही तो आपके सामने वही आपको इतने इतना रुपया तो आपको देना ही पड़ेगा। अब इतना रुपया आपको देना पड़ेगा तो जिससे क्या होगा कि जो अलग अलग जो प्लेयर्स आए हैं डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर, जिसको कहेंगे रिटेलर्स, जो खुदरा रिटेलर्स हैं, उनके सामने समस्याएं बढ़ जाएंगी। अब यहाँ पर आप बोल रहे हो कि गुणवत्ता या कीमत में सुधार होगा, वो ऑब्वियसली हो नहीं पाएगा क्योंकि इतना रुपया तो वैसे ही उनके खरीद के अंदर जा रहा है, तो वो कैसे डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर कम कीमत कर देंगे। तो इससे और ज्यादा जो है वो समस्याएं बढ़ने ही वाली हैं। ये विरोध जो कर रही हैं उनके द्वारा ये बातें बोली जा रही हैं। अब उपभोक्ताओं को क्या नुकसान होगा? उपभोक्ताओं को देखिए, यानी कि जो कंज्यूमर है, जो आप जैसे मेरे जैसे जो कंज्यूमर हैं, जिनके घर में अगर प्राइवेट प्लेयर के द्वारा बिजली ली जा रही है तो उससे क्या नुकसान होने वाला है उसको भी जान लेते हैं। यूके के अंदर भी ये मॉडल अपनाया गया था। तो यूके के अंदर एक ऑडिटर यानी कि रिपोर्ट के द्वारा पेश किया गया, उन्होंने बताया कि जो जी इस तरीके का जो मॉडल आया उससे 2.6 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ था। किसको देना पड़ा था? ये कंज्यूमर्स को देना पड़ा था। देखिए 2.6 बिलियन पाउंड, डॉलर मैंने गलती से बोल लिया, पाउंड, देखिए कितना ज्यादा 2.6 बिलियन पाउंड जो है वो ज्यादा भुगतान करना पड़ा था उपभोक्ताओं के द्वारा। अब यहाँ पर जो ये कंपनियां अगर फेल होती हैं, जो निजी कंपनियां, तो भैया सीधा सीधा असर तो उपभोक्ताओं पर पड़ता है। तो ये जो जैसा मॉडल आप लेके आ रहे हो भारत के अंदर, जैसा बिल आप भारत के अंदर लेकर आए हो, ऑब्वियसली वो एक दूसरे देश के अंदर आ चुका है और वो कंपनी वहां पर फेल हो चुकी है, जिससे सबसे ज्यादा नुकसान कंज्यूमर्स को हुआ है।
अब गवर्नमेंट के द्वारा भी कुछ तर्क दिए गए हैं, उनको भी जान लेते हैं। देखिए, गवर्नमेंट के द्वारा ये बात बोली गई है कि हमने बहुत अच्छे से इन चीज़ों को देखा है और हम जो भी सब्सिडी जो क्षेत्र के हैं, हम ऐसा नहीं है कि जो स्टेट गवर्नमेंट है उनसे उनकी पावर छीन रहे हैं। वो चाहें तो वो सब्सिडी दे सकते हैं, ऐसा नहीं है कि उनके कोई सब्सिडी छीनने का अधिकार या ये सब्सिडी देने की जो पावर है वो छीन ली गई है, नहीं है भाई। राज्यों को शक्तियां हैं, उनको कम नहीं किया जा रहा है, ये गवर्नमेंट के द्वारा बोले गए। सरकार ने यह संकेत दिया है कि एक क्षेत्र में कई डिस्कॉम पहले से ही मौजूद हैं। भाई ऐसा नहीं है कि आप पहली बार लेकर आ रहे हैं, ऑब्वियसली कुछ एक ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर जो प्राइवेट प्लेयर है वो इसके अंदर काम कर रही हैं और बेहतर तरीके से वो काम कर रही हैं और इससे कंपटीशन जनरेट हो रहा है और लोगों को इससे सुविधाएं मिल रही हैं, तो ये गवर्नमेंट के द्वारा बोला गया। और इसके अलावा जो बात बोली गई थी कि जो किसान हैं उनको फ्री Electricity या फिर कहीं सब्सिडी दी जा रही है, उसमें जो नुकसान होने वाला है उसके ऊपर गवर्नमेंट ने बोला कि देखिए अब यहाँ पर हम क्रॉस सब्सिडी जो हमें मिलेगी, जैसे कि जो हम Electricity जो कमर्शियल है, जो इंडस्ट्रियल एरिया है, जहां पर हमें क्रॉस सब्सिडी जो मिलेगी, वो जो सब्सिडी है हम पुअर जो हैं, जो किसान हैं, हम उनको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, ये बात बोली गई है गवर्नमेंट के द्वारा। साथ ही साथ गवर्नमेंट का जो एक प्लान है कि 50% installed power capacity from renewable energy, मतलब कि हमारे यहाँ पर एक एग्रीमेंट हुआ था या फिर हमने जो एग्रीमेंट किया था, एग्रीमेंट जो था Paris and Glasgow Glasgow agreement था, जिसमें ग्रीन टारगेट रखे गए थे। ग्रीन टारगेट का मतलब ये हुआ Electricity जो है, Electricity बनती कैसे, कोयले से बनती है। अब यहाँ पर बोला गया कि कोयले की जगह रिन्यूएबल एनर्जी के द्वारा, जैसे सोलर पावर हो गई, विंड पावर हो गई, या फिर अलग अलग चीज़ों से हम जो है वो Electricity जनरेट करें, जिसे रिन्यूएबल एनर्जी कहा गया। अब रिन्यूएबल रिन्यूएबल एनर्जी की जो बात बोली गई कि 2030 तक 50% इसको हासिल करने का लक्ष्य जो है सरकार ने रखा है और आने वाले आठ सालों में इस लक्ष्य को दोगुना कर दिया जाएगा, ये सरकार के द्वारा कहा गया। अब ये बोला गया कि आप जो है Electricity परचेज करोगे वो 50% लगभग 2030 तक बोला गया वो रिन्यूएबल एनर्जी परचेज करोगे। रिन्यूएबल मतलब कि जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं वो रिन्यूएबल एनर्जी जो है वो परचेज करेंगी 2030 तक 50%, जिससे क्या होगा, रिन्यूएबल जो हमारे देश के, मैं ये रिन्यूएबल बोले जाने में मुझे दिक्कत हो रही है, जो यहाँ पर नवीकरणीय है, यानी कि जो हिंदी में बात करूं रिन्यूएबल एनर्जी खरीदने में जो हमारे देश का जो एक टारगेट है वो इंक्रीज हो पाएगा, ये गवर्नमेंट के द्वारा बात बोली गई है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको जो ये कंप्लीट चैप्टर जो है वो आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। देखिए आगे की राह क्या हो सकती है। देखिए समवर्ती सूची के सामने जो अब ये बात बोली गई, कॉन्करेंट लिस्ट के सामने जो बात बोली गई कि यहाँ पर जो है स्टेट भी अपना एक लॉ बना सकता है, सेंटर जो है वो भी लॉ बना सकता है, लेकिन at the same time centre के द्वारा जो लॉ बनाया गया है वही लागू होगा, स्टेट का लागू नहीं होगा। तो इसका मतलब ये नहीं कि आप स्टेट को ही पीछे कर दो, आप उससे कोई विचार विमर्श नहीं करोगे, आप उनको भी जानिए, आप उनसे भी विचार विमर्श करिए, तो आपको उनको भी साथ में लेके आना होगा।
साथ ही साथ जो इस प्रोविजन में जो सब्सिडी से रिलेटेड जो भी इशू हैं आप उनको एलोबरेट मैनर से यानी विस्तार तरीके से आप सबके सामने रखिए और जो भी इसके अंदर जो कंफ्यूजन है उनको एलिमिनेट करिए, आप उनको दूर करिए वहां पर। और यहाँ पर regulation for private player should be brought in to avoid differential distribution. जो भी जो अब जो प्राइवेट प्लेयर्स आ रहे हैं उनके लिए जो रेगुलेशन है उनको अच्छे से नियम जो हैं वो अच्छे से बनाइए, ताकि मतलब कि उनको अच्छे से सामने रखिए, ठीक ढंग से रिप्रेजेंट करिए ताकि सब उनको अच्छे से समझ पाए यहाँ पर। तो ये सब चीज़ें हो सकती हैं। जो भी इसके खिलाफ जो या फिर प्रदर्शन हो रहे हैं, जो प्रोटेस्टर हो रहे हैं, उनको शांत करने के लिए जो है सरकार के द्वारा ये सब जो उपाय किए जा सकते हैं। के लिए तो बस आज के लिए इतना ही था आज की इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ ये कंप्लीट जो आपको टॉपिक है Electricity Amendment Bill को लेकर वो आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ वीडियो ज़्यादा पसंद आई है तो इसको शेयर भी कर सकते हैं। पीडीएफ के लिए मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for.